Friends welcome again in my channel. तो आज मैं आपको रिचार्ज टू गेट कॉइन्स वाली जो इवेंट में कुछ चेंजेस हुए हैं वो बताने आई हूँ। तो ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये जो इवेंट है बहुत खास होती है। यदि आप रिचार्ज करवाते ही हैं या आपको करवाना ही है तो इस इवेंट के दौरान करवाने से आपको बहुत फ़ायदा होता है। ये इसका वीडियो मैं पहले भी बना चुकी हूँ और बहुत बार बता चुकी हूँ आप लोगों को। अब ये जो है इसमें क्या चेंजेस हुए हैं उसके अकॉर्डिंग आप किस तरीके से क्या फ़ायदा ले सकते हैं वो चीज़ मैं बता रही हूँ। तो विदाउट स्किपिंग आप वीडियो देखते रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। चैनल का वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकें। और मेरे चैनल पर आपको स्टार मेकर से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस मिलेंगे जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे स्टार मेकर पर अर्निंग के लिए भी। तो I request to you all कि please share to your friends. और बढ़ते हैं आगे अब इस वीडियो में और आपको इवेंट में लेकर चलती हूँ और समझाती हूँ। तो देखिए ये जो इवेंट है अभी ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर तक है, आपने देखा। अब आप देख रहे हैं कि मैं आपको सबसे पहले ये दिखा रही हूँ कि ये देखिए आप सबसे पहला जो दिख रहा है आपको टू हंड्रेड कॉइन्स वाला दिख रहा है। तो आप अंतर यदि याद करें पुराना जो वीडियो बनाया था मैंने उसके अकॉर्डिंग ये इवेंट में जो पहले थे फोर्टी कॉइन्स थे। यदि आप फोर्टी कॉइन्स का जो रिचार्ज करते थे वो फोर्टी कॉइन्स विदाउट बोनस होने चाहिए थे। आ, वैसे भी ये भी जो है 200 कॉइन्स जो है विदाउट बोनस की बात कर रहे हैं। बोनस में आपको जो मिलते हैं वो इसमें काउंट नहीं होता है। ओके तो विदाउट बोनस आप पहले 40 कॉइन्स जो का रिचार्ज करते थे तो आपको 40 कॉइन्स उस पर फ्री मिलते थे, 100 परसेंट बोनस मिलता था। और उसके बाद जो है आ, बढ़ता जाता था, 250 कॉइन्स का था सेकंड, और थर्ड वन जो था वो 500 कॉइन्स का था। अब आप देख रहे हैं कि इसमें इन्होंने सब बढ़ा दिया है क्योंकि स्टार मेकर की जो है एक्सपेक्टेशंस बढ़ते जा रहे हैं कि आप ज़्यादा करवाएंगे तो ही आपको फ़ायदा देंगे, अदरवाइज़ नहीं देंगे। तो देख लेते हैं फ्रेंड्स कि क्या कैसे फ़ायदा आप उठा सकते हैं इन चीज़ों का भी। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए मेरी बात पर। अभी आपको सबको मालूम है, आ, मैंने इसका भी वीडियो पहले बनाया चुका बना चुकी हूँ डेली बेनिफिट से रिलेटेड। तो डेली बेनिफिट में आप आ, एक अंदाज़ लगाएंगे तो 120 कॉइन्स का जब आप रिचार्ज करते हैं, 120 कॉइन्स जो आप रिचार्ज करेंगे विदाउट बोनस, तो जो है आपको डेली बेनिफिट का जो पहला रिवॉर्ड है वो मिलता है। ठीक है, अब इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें जो पहली डिमांड है वो आपकी 200 कॉइन्स की है। मतलब डेली बेनिफिट जो है आपको इसमें यदि आप 200 कॉइन्स का रिचार्ज करते हैं या फिर आपके डायमंड्स एक्सचेंज करके करते हैं तो एक जब आप 200 कॉइन्स का रिचार्ज कर लेंगे तो आपको इस इवेंट में जो है 200 कॉइन्स एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। ओके, और बाकी जो डेली बेनिफिट है वो भी आप जो है पहला वाला डेली बेनिफिट है वो आप ले पाएंगे। ठीक है, और ये एक ही दिन के दौरान करना है, ऐसा नहीं कर सकते कि आप आज आपने डेली बेनिफिट ले लिया और आपने सोचा कि आप दूसरे दिन जो है इसके जितने बाकी कॉइन्स है वो रिचार्ज कर लेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपको एक ही दिन के दौरान ये चीज़ें करनी है, है ना। अब आप सेकेंडरी देख रहे हैं कि यदि आप थाउजेंड कॉइन्स का रिचार्ज कर रहे हो, ये विदाउट बोनस की बात है, तो आप ये सोच रहे हैं कि इन्होंने आ, सोच सकते हैं कि इन्होंने जो है काफ़ी दूर कर दिया है। थाउजेंड कॉइन्स मतलब बहुत सारे जो है आपके आ, गोल्ड कॉइन्स जो है लग जाते हैं, है ना। तो वो जो बेनिफिट ये अच्छा दे रहे थे वो भी इन्होंने कम कर दिया है। तो स्टार मेकर के से मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इतना ज़्यादा आप ना सताएँ अपने व्यूअर्स को। तो कि मतलब हर चीज़ में यदि इतना वो महंगा करते जाएंगे और इतने ज़्यादा गोल्ड कॉइन्स की डिमांड बढ़ती जा रही है स्टार मेकर पे, तो ये चीज़ जो है एक आम यूज़र के लिए पॉसिबल नहीं है। तो इसको जितना अच्छा बना सकते हैं ईजीएस्ट वे में उनको कम करके यदि आप दे सकते हैं तो ज़रूर देना चाहिए। तो स्टार मेकर ऑफिशियल्स को, स्टार मेकर टीम को इस बात पर ध्यान ज़रूर देना चाहिए। तो हाल फिलहाल ये है कि आप थाउजेंड कॉइन्स का जब रिचार्ज करेंगे तो आपको जो है इसमें देखिए मैक्सिमम जो आपको दिखा रहा है बोनस वो थाउजेंड का दिखा रहे हैं। तो आप ये मत सोचिएगा कि थाउजेंड कॉइन्स का रिचार्ज आप करेंगे तो आपको उस पर थाउजेंड कॉइन्स ही मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। ये क्यूमुलेटिव चलता है ये पूरा कि टू हंड्रेड कॉइन्स का जब आप रिचार्ज करवाएंगे तो आपको टू हंड्रेड कॉइन्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, तो वो फोर हंड्रेड हो जाएंगे। उसके बाद जो है जो भी आपको वो बोनस पॉइंट्स मिलते हैं वो तो जो मिलेंगे अलग मिलेंगे, पर ये two hundred coins without bonus को काउंट कर रहे हैं, है ना। तो कितने डायमंड्स एक्सचेंज करना पड़ेंगे तो वो चीज़ें मैं आपको बता दूंगी, ओके। फिर उसके बाद देखिए आप <clears throat> यदि थाउजेंड कॉइन्स का आप रिचार्ज करते हैं विदाउट बोनस तो जो है आपको एक्स्ट्रा जो है कॉइन्स मिलेंगे। तो ये मान के चलिए कि एक हज़ार तो एक हज़ार का आधा आपको ये फाइव हंड्रेड कॉइन्स मिल जाएंगे। थाउजेंड के ऊपर आपको फाइव हंड्रेड कॉइन्स मिल जाएंगे, तो फिफ्टीन हंड्रेड कॉइन्स आपके हो सकते हैं। और यदि आपने पूरा टू थाउजेंड का रिचार्ज करवा लिया, टू थाउजेंड कॉइन्स का रिचार्ज कर लिया, तो आपको उस पर एक हज़ार कॉइन जो है फ्री मिलेंगे। आ, मतलब एक हज़ार नहीं, टोटल इन टोटल, मतलब आपने टोटल दो हज़ार कॉइन्स का रिचार्ज किया तो आपको उस पर एक हज़ार कॉइन्स जो है फ्री मिलेंगे, मतलब total three three thousand, okay. तो आप मेरी बात समझ गए होंगे, क्योंकि जो भी है पार्शियल जो है आपको इसमें मिलता है। पहले में आपको टू हंड्रेड मिलेंगे, दूसरा दूसरा जब आप रिचार्ज कर लेंगे थाउजेंड कॉइन्स, मतलब इन टोटल यदि एक ही दिन में आपने थाउजेंड कॉइन्स का रिचार्ज किया तो आपको जो है जो है मेरे ख्याल से फाइव हंड्रेड जो कॉइन्स है वो मिलेंगे। और उसके बाद जब यदि आप टू थाउजेंड कॉइन्स एक ही दिन में रिचार्ज कर लेते हैं तो आपको इन टोटल जो है थाउजेंड कॉइन्स जो है एक्स्ट्रा मिलेंगे, ओके। तो आप देख सकते हैं कि यदि जो है फाइव हंड्रेड जो आपके डायमंड्स हों और आप उनको एक्सचेंज कर रहे हो तो आपको जो है सिक्सटी कॉइन्स मिलते हैं विदाउट बोनस, थर्टी तो बोनस में मिलेंगे, उसको भी ना देखें तो तो सिक्सटी कॉइन्स मिलते हैं। तो वन ट्वेंटी कॉइन्स जो है होते हैं, मतलब दो बार पाँच सौ, मतलब थाउजेंड डायमंड यदि आप एक्सचेंज करते हैं तो वन ट्वेंटी कॉइन्स होते हैं, जिसमें आपको डेली बेनिफिट मिलता है, ओके। और उसके बाद अभी आपको वन ट्वेंटी नहीं चाहिए, आपको कितने चाहिए, टू हंड्रेड कॉइन्स चाहिए। तो आप देखिए कि आपको थ्री टाइम्स जो है, आपको थ्री टाइम्स जो है फाइव हंड्रेड जो है आपको आ, करना पड़ेगा एक्सचेंज, मतलब फिफ्टीन हंड्रेड डायमंड्स तो ये हो गए। और उसके बाद जो है आपको थ्री हंड्रेड जो है आ, ये भी एक्सचेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें आपको थर्टी सिक्स मिलेंगे, है ना। क्योंकि देखिए जब आप तीन बार करेंगे तो ये वन एटी हो जाएंगे, और वन एटी के बाद यदि आप ये तीन सौ जो है डायमंड्स और एक्सचेंज करते हैं तो आपके पास थर्टी सिक्स जो है कॉइन्स और उसके अंदर हो जाएंगे ऐड, तो आपका जो टू हंड्रेड कॉइन्स वाला जो आ, काम है वो हो जाएगा। मतलब आपको कम से कम एटीन हंड्रेड जो है आपको वन एट।
Zero zero. Eighteen hundred जो है आपको डायमंड्स चाहिए होंगे, ओके, फॉर एक्सचेंज के लिए। और तब जो है आप uh, ये जो बेनिफिट है इस इवेंट का वो आप पहला बेनिफिट ले पाएंगे, टू हंड्रेड कॉइन्स आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि आपके पास जो है टू सेवेंटी ये और यहाँ जो मिल जाएगा, तो एक अप्रॉक्स आपके पास इन टोटल जब इवेंट और ये सबसे ले लेंगे तो आप फाइव हंड्रेड अबव जो है पहुँच जाएंगे, ओके। तो ये मैंने आपको एक रफ एस्टिमेट दिया है कि इस तरीके से जो है आप एक्सचेंज कर सकते हैं। अब आपको बताती हूँ डेली बेनिफिट के बारे में। तो ये आप देख रहे हैं जब हम रिचार्ज वाले इसमें जाते हैं तो आपको ये नीचे दिख रहा है यहाँ कॉइन्स बेनिफिट। अब मैं आपको डेली बेनिफिट दिखा रही हूँ। देखिए आपको पता है सबको कि 120 कॉइन्स जो है एवरी डे जो है आपको आ, आप जब रिचार्ज करते हैं, चाहे आप वो मनी रिचार्ज कर रहे हो चाहे आप डायमंड एक्सचेंज कर रहे हो, तो आपको जो है ये वाला जो है ये चीज़ मिलते हैं, ओके। और बोनस गोल्ड कॉइन्स इसमें काउंट नहीं होते हैं, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और जिस दिन आपने रिचार्ज किया है उसी दिन आपको ये गिफ्ट लेना होता है, अदरवाइज़ ये चला जाता है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और आप पहला जब आप पहले दिन जब आप रिचार्ज कर रहे हैं वन ट्वेंटी कॉइन्स का, तो आपको जो है ये सिक्स जो है ये मिल रहे हैं। अब उसके बाद देखिए इन्होंने सब कुछ डेली बेनिफिट में भी चेंज कर दिया। पहले हमको पहला जो मिलता था वो रोज़ मिलते थे और सेकंड जो है चॉकलेट्स मिलती थी। तो अब इन्होंने यहाँ ट्वेंटी फाइव गोल्ड कॉइन्स रख दिए हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो अच्छा है, यदि हमको रिचार्ज करवाना ही है तो इसी इवेंट के दौरान जो है आप लोग रिचार्ज करवाइए। उसका बेनिफिट ये होगा कि देखिए पहले डे आपने जो है टू हंड्रेड कॉइन्स का करवाया तो आपको डेली बेनिफिट भी मिल जाएगा और वो भी करवाएंगे तो आपको वो मिल जाएगा। दूसरे दिन भी यदि आपने रिचार्ज करवाया तो आपको ये जो ट्वेंटी फाइव कॉइन्स हैं डेली बेनिफिट के, ये भी आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, उसमें ऐड हो जाएंगे। तो यदि आपको करवाना ही है तो इस इवेंट के दौरान ही रिचार्ज करना बहुत अच्छी बात है, चाहे वो मनी रिचार्ज हो चाहे वो डायमंड एक्सचेंज हो, फिर से बता रही हूँ आपको। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप काम करिए। StarMaker ने डेली बेनिफिट में चेंजेस इसलिए किए हैं ताकि थोड़ा लोग अट्रैक्ट हों इसकी तरफ और इन चीज़ों पर ध्यान दें। तो इस बार जो है सारे गिफ्ट जो है आप देख रहे हैं कि वो चेंज कर चुका है StarMaker. तो अब उसमें गोल्ड कॉइन्स जो इन्होंने ऐड किए हैं तो उसके अकॉर्डिंग यदि आप चेंज कर रहे हैं तो मेरा कहना है कि इन्हीं तीन दिनों के दौरान जो है आप ज़रूर एक्सचेंज कीजिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। तो होप मेरी बातें आप समझ गए होंगे। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा और रिचार्ज करना है तो जल्दी से जल्दी इन तीन दिनों के दौरान कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all, take care, keep singing, keep shining, stay musical with me.